नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको अपनी केदारनाथ की यात्रा दिखाने जा रही हूँ, जो हम लोगों ने अभी थोड़े टाइम पहले करी थी। तो इसमें आप देख सकते हैं कि आप कहीं से भी, दिल्ली से या जिस भी सिटी से आ रहे हैं, वहाँ से आप हरिद्वार या ऋषिकेश पहुँचिए। अगर आप बस के द्वारा या ट्रेन के द्वारा जा रहे हैं तो हरिद्वार या ऋषिकेश पहुँचिए और वहाँ से आपको सोनप्रयाग के लिए बस लेनी होगी या गाड़ी भी आप प्राइवेट हायर कर सकते हो और उससे आप सोनप्रयाग पहुँचिए। सोनप्रयाग से आपको वहाँ पर आपका बायोमेट्रिक होगा और फिर वहाँ से आपको एक टैक्सी मिलेगी। टैक्सी करके आपको पहाड़ों पे ही वो गौरीकुंड पहुँचाएगी। जैसा कि आप देख रहे हो, अब हम लोग गौरीकुंड पहुँच चुके हैं। गौरीकुंड में देखिए मनोरम नज़ारे जो आपको दिख रहे हैं, झरने, पहाड़, हरियाली, दूर दूर तक फैले पर्वत, इस तरह का आपको सब देखने को मिलेगा जो आँखों को बहुत ही मोहता है। और एक बात, जब भी आप लोग वहाँ पर जाइए दर्शन करने तो ध्यान रखिए गर्म कपड़े बहुत अच्छे से लेके जाइए। ये आप इसमें जैसे देख सकते हो कि कितनी बर्फ़ है वहाँ पर। आप गर्मी के मौसम में भी जाएंगे, जैसा कि हम लोग जून में गए थे, जून में देखिए इतनी बर्फ़ है वहाँ पर, तो आपको ढंग से अपने गर्म कपड़े लेके साथ में ज़रूर जाने हैं। और मौसम वहाँ पल पल बदलता रहता है, तो आप अपना रेन कोट भी ज़रूर साथ में लेके जाइए। थोड़ी देर में धूप है और थोड़ी देर में बारिश होने लगती है। तो देखिए लोग यहाँ जैसे घोड़ों से, खच्चर से और पैदल हर तरह से यात्रा कर रहे हैं। तो जिससे भी आपको यात्रा करनी हो, अगर आप लोग फिट हैं और यंग एज में हैं तो आप पैदल भी यात्रा कर सकते हैं, लेकिन बुज़ुर्ग हैं या बच्चे साथ में हैं तो आप लोग घोड़े से या चौपर से किसी भी चीज़ से यात्रा कर सकते हैं। अब देखिए हम लोग ऊपर केदारनाथ वैली पहुंच चुके हैं। तो आप जैसा कि देख सकते हैं कि उस टाइम पे कितनी भीड़ है, कितने लोग हैं। ये देखिए पहाड़ों को देखिए, पूरे बर्फ़ से लदे हुए हैं। और ये आप देख रहे हैं दर्शन के लिए लाइन लगी है, बहुत ही लंबी लाइन, करीबन ये लाइन ही लाइन जो है करीब 500 मीटर या इससे भी और आगे काफ़ी दूर से लाइन लगी थी दर्शन के लिए। तो ऐसी लाइन में आप लग जाइए और धीरे धीरे करके फिर दर्शन का नंबर आ जाता है। ये देखिए ये भगवान जी का टेम्पल है। यहाँ पे वन बाय वन करके फिर अंदर आपको जाना होता है और अंदर जाकर आपको दर्शन बहुत अच्छे से प्राप्त होते हैं, जिससे आपके सफ़र की सारी थकान उतर जाती है और मन को एक बहुत ही अच्छी शांति और खुशी का वो होता है अनुभव। ये आप देख सकते हैं, मैंने थोड़ा सा दिखाने की बाहर से कोशिश की है, लेकिन वहाँ पर अंदर कहीं भी मोबाइल ले जाना, शूट करना अलाउ नहीं है। तो आप बाहर देख सकते हैं, ये मंदिर के चारों तरफ का नज़ारा मैंने दिखाया है। ये आप मंदिर जी के दर्शन कर सकते हैं।
और ये चारों तरफ लोगों की भीड़ आप देख सकते हैं, कितने श्रद्धालु हैं यहाँ पर। इतनी ठंड होने के बावजूद भी इतने श्रद्धालु हैं और आपको हर उम्र के श्रद्धालु आपको दिख रहे होंगे। इसमें छोटे बच्चे भी हैं, हमारे बुजुर्ग लोग भी हैं और यंग लोग भी हैं और महिलाएं भी बहुत हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, किसी भी तरह का वातावरण हो, किसी भी तरह का वेदर हो, लेकिन लोगों की आस्था में कोई कमी नहीं होती। वैसे भी ये मंदिर गर्मियों में थोड़े टाइम के लिए ही खुलता है और सर्दियों में ये बर्फ़ पड़ने की वजह से बंद कर दिया जाता है। छः महीने मंदिर बंद रहता है। ये देखिए बाहर जहाँ पर नंदी बाबा जी बने हैं, वहाँ पर भी लोग कितना दर्शन करने के लिए लाइन लगाए हैं और नंदी जी पर भी लोग चीज़ें चढ़ा रहे हैं। जो भी अपनी श्रद्धा भक्ति से लाए हैं वो चीज़ें चढ़ा रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ये बाबा लोग सब खड़े हुए हैं, ये वहीं पर रहते हैं छः महीने। जब तक दर्शन वहाँ लोग जाते हैं ऊपर, तो ये बाबा जी लोग भी ऊपर ही रहते हैं। तो लोग इन बाबा जी लोगों का भी आशीष ले रहे हैं। ये मंदिर का एक बार आप लोग और दर्शन करिए और अच्छे से निहार लीजिए। बहुत ही तकलीफ़, बहुत ही मेहनत की यात्रा के बाद ये दर्शन मिलते हैं। ये बिल्कुल मैंने नज़दीक से बनाया है मंदिर का। क्लोज़र लुक देखिए आप लोग आगे पीछे से। और ये देखिए, ये नंदी बाबा, ये मंदिर के मेन गेट के पास ही बने हुए हैं और द्वार पर साइड में गणेश जी बने हुए हैं। ये देखिए, अभी भी लोगों की लाइन जा ही रही है अंदर दर्शन के लिए। कम से कम आपको दो घंटे ढाई घंटे तो मान के चलिए लाइन में लगना पड़ेगा। ये बाबा जी लोग आशीष भी देते हैं और वहाँ पे बहुत से ऐसे बाबा जी लोग हैं जो पूरे लाइन से मंदिर के चारों तरफ बैठे रहते हैं। ये देखिए मौसम देखिए बदलने लगा। और ये देखिए, ये मंदिर के ठीक पीछे जैसा कि आप देख सकते हैं ये शिला है। इसी शिला ने जब वहाँ पर बाढ़ आई थी, आपदा आई थी, तब जो है इस मंदिर की रक्षा करी थी। जितनी भी पानी आया था ये शिला से दोनों साइड होके निकल गया था, जिससे मंदिर जो है सही सलामत बच गया था। मंदिर को कोई क्षति नहीं हुई थी। तो इस शिला का भी पूजा करते हैं लोग अब। इसको भी मंदिर के पीछे वैसे ही रख रखा है और इसकी भी लोग पूजा करने जाते हैं। ये आप देखिए मौसम बदलने लगा, ये धुंध छाने लगी और ये सब पर्वतों पे बर्फ़ पड़ी हुई है। ये देखिए सब लाइन से ये बाबा जी लोग बैठे हुए हैं। लोग तो यहाँ भी इनको सब दान पुण्य करते हैं। लाइन से आपको सब पीछे मंदिर के ये सब बाबा जी लोग बैठे दिख जाएंगे। और ये मंदिर का पीछे का भाग है।
ये देखिए सब लाइन से पीछे और उधर आगे साइड में इसी तरह से धर्मशाले हैं, खाने के रेस्टोरेंट हैं, जी एन वी एन के भी यहाँ पे खाने पीने के भोजनालय बने हुए हैं, जहाँ पर आपको अच्छे दामों में खाने की थाली भी ऊपर मिल जाती है। रुकने के लिए गेस्ट हाउस, होटल और धर्मशाला, ये सब कुछ आपको वहाँ पर मिल जाता है। हर रेट के होटल, धर्मशाला, डोरमेट्री सभी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। पर जब जिस टाइम पे सीज़न हो, पीक का टाइम हो, तो हो सके तो पहले से अगर आप अपनी ऑनलाइन बुकिंग करके जाएं तो वो ज़्यादा अच्छा है। जी एन वी एन के गेस्ट हाउसेज़ वगैरह में आप कर सकते हैं। ये देखिए, ये बैक साइड है मंदिर का, ये साइड का हिस्सा है। ये बड़ा सा त्रिशूल भी लगा हुआ है। ये इसका थोड़ा सा दूर से लुक लिया है, सीढ़ी से फ्रंट देखिए। और मौसम देखिए, अभी कितनी तेज़ धूप थी, अब देखिए मौसम किस तरह से हो गया है। पलक झपकते ही मौसम बदलता है। ये देखिए, ये वहाँ पर मंदाकिनी रिवर है, साइड में, बिल्कुल मंदिर के साइड में बह रही हैं। तो वहाँ पर भी लोग स्नान करके दर्शन करते हैं और बहुत से लोग अपने होटलों से ही स्नान करके दर्शन करते हैं, जैसा जिसको ठीक लगे। लेकिन बहुत से लोग नीचे वहाँ उतर के मंदाकिनी रिवर में भी स्नान करके दर्शन करते हैं। तो ये देख सकते हैं लोग इस तरह पिट्ठू पे भी बैठ के जाते हैं। बहुत से लोग जो पैदल नहीं चल सकते, बुजुर्ग लोग, तो ये वहाँ पर लोग पीठ पर चेयर पे बैठा के लोगों को ले जाते हैं। ये देखिए मंदाकिनी रिवर है, ये बिल्कुल मंदिर के बगल से बहती है।